दे देंगे तो ये चुकाएगा नहीं। कार्ड, शादियों के कार्ड जो होते ना, कार्ड में पूरे परिवार का नाम आता था, सिर्फ हमारे पिताजी का नाम नहीं आता। क्यों? क्योंकि ये गरीब है, ये आ नहीं पाएगा, और आएगा तो कोई व्यवहार नहीं चुका पाएगा, कुछ गिफ्ट नहीं दे पाएगा। महाराज फिर हम अंततोगत्वा वृंदावन जा ही नहीं पाए, लेकिन उस समय में भी हमने हनुमान जी के चरणों को नहीं छोड़ा। हमारी माँ हमेशा हमसे बोलती थी, बेटा तुम घर से बाहर जब भी निकलना मुस्कुराते हुए निकलना, कोई ये ना समझे कि हम गरीब हैं या भूखे हैं, मुस्कुराते हुए निकलना। साहब ये दास अगर बैठा है तो अपनी माँ के कारण बैठा है। मेरी माँ ने मुझे जीवन में बहुत कुछ सिखाया। मेरी माँ बोलती थी, बेटा जब भी घर से बाहर निकलना मुस्कुराते हुए निकलना, कोई ये ना समझ पाए गरीब है, और भगवान तुम्हारा कोई नहीं, सिर्फ भगवान है। और साहब ये बात माँ ने बार बार हमारी बुद्धि में रखी, उसका परिणाम है कि एक दिन हनुमान जी ने भी हमारा हाथ पकड़ लिया। वो दिन है कि आज का दिन है साहब। मैं अपनी आप बीती बताता हूं, 4-4, 5-5 दिन तक पार्ले जी उस जमाने में 1 रुपए का आता था, छोटा पैकेट पार्ले जी, 1-1 रुपए का पार्ले जी खा खा करके पेट भरा हमने, 1-1 रुपए का। उस वक्त कोई उधार नहीं देता। भिक्षा में ब्राह्मण का काम भिक्षा मांगना है साहब, बुराई नहीं थी। ब्राह्मण का तो काम है भिक्षा मांगना। हम अपना कर्तव्य करते थे, कर्म करते थे, लेकिन मैं लोगों की मानसिकता बता रहा हूं। उस जमाने में जब भिक्षा मांगने जाता था तब लोग ताने देते थे, फिर आ गए साहब। लेकिन मैं प्रार्थना करूं, जिसका कोई नहीं होता उसका परमात्मा होता है। वो दिन है कि आज का दिन है। हमने हनुमान जी को कभी छोड़ा नहीं साहब। हम कहते रहे जैसी तुम्हारी इच्छा। मेरी माँ बोलती रही, बेटा तुझे चिंता नहीं करना, तू तो केवल भगवान का भजन कर। और हनुमान जी ने ऐसी पूंछ घुमाई कि आज Bageshwar dham पर हर महीने में 70,000 लोग निःशुल्क भंडारा पाते हैं। उसी वक्त हमारे दिल में बैठ गया था कि अगर हनुमान जी ने हम पर कृपा की और शायद 2 रुपए भी मेरी जेब में आए तो मैं गरीबों को भोजन करवाऊंगा। और साहब ये उसी का परिणाम है कि आज Bageshwar dham पर प्रति महीने 70-80 हजार लोग निःशुल्क भंडारा पाते। और देश का पहला ऐसा धाम Bageshwar dham है। हम कहते हैं ना कि किसी बड़े आदमी की बेटी की शादी हो तो करोड़ों रुपए उसके तोहफे में आ जाते हैं, हाँ या ना? करोड़ों लाखों। और किसी गरीब के घर पर शादी हो तो हम आप ही मात्र 100 रुपए का लिफाफा लेके जाते हैं। हमने विचार किया क्या करना चाहिए, इसलिए Bageshwar dham पर हमने संकल्प लिया गुरु कृपा से कि धाम पर जो भी चढ़ोतरी आएगी।